हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Classic Technology यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त और इस चैनल का होस्ट Akash Jadhav. आज आपसे बातें करने आ रहा हूं कैसे एच टी एम एल को यूज़ करके टेक्स्ट बॉक्स बनाते हैं, टेक्स्ट फील्ड बनाते हैं, टेक्स्ट एरिया बनाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि आपके स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है, मैंने यहाँ पर क्रोम ओपन किया तो ये जो भी मैं यहाँ पर इधर देखो सर्च गूगल टाइप और यू आर एल, ये जो भी दिख रहा है ना, ये इसको बोलते हैं टेक्स्ट बॉक्स। उसको कैसे बनाते हैं। और ये जो भी लाइट कलर में दिख रहा है सर्च गूगल और टाइप ऑफ you R L, इसको बोलते हैं प्लेस होल्डर। वो दोनों कैसे बनाते हैं मैं आज आपको बना के दिखाऊंगा एच टी एम एल को यूज़ करके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो भी text editor है वो ओपन करना पड़ेगा। नोटपैड हो, सबलाइम text editor हो या नोटपैड प्लस प्लस हो। तो मैंने नोटपैड प्लस प्लस कंफर्टेबल हूँ, इसलिए मैं नोटपैड प्लस प्लस मैंने यहाँ पर ओपन किया है। तो कंट्रोल एन दबा के नया फाइल ओपन कीजिए, नहीं तो फाइल पे जाइए, यहाँ से न्यू फाइल भी ओपन कर सकते हो। न्यू फाइल ओपन करने के बाद फाइल पे जाइए, सेव एज पर क्लिक कीजिए। पहले सेव एज पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ भी नाम दीजिए, मैं टेक्स्ट वन देता हूँ, लेकिन dot H T M L extension देना बहुत ज़रूरी है। तो dot H T M L extension के साथ मैंने यहाँ पर सेव कर दिया है। तो पहले आपको पता ही है क्या करना है। यहाँ पर आपको H T M L file को ओपन करनी है। H T M L open होने के बाद हेड फाइल को ओपन करना है। हेड में डालेंगे how to create how to create sorry how to make a text box. चलिए बस इतना ही। हेड को यहाँ से क्लोज़ कर देंगे, एच ई डी हेड को हमने यहाँ से क्लोज़ कर दिया है। तो हेड क्लोज़ होने के बाद दोस्तों यहाँ से ओपन करेंगे बॉडी को। बॉडी ओपन होने के बाद पहला काम क्या करना है, आपको एक लेबल देना है। तो लेबल देने के लिए, लेबल मतलब आपको तो पता ही है, लेबल मतलब एक आ, एक मेन इंटेंट होता है उसका। फॉर एग्जांपल देखिए student name, student name student name के आगे एक टेक्स्ट बॉक्स होता है। यहाँ पर जो भी मैं स्टूडेंट नेम लिख रहा हूँ वो एक लेबल होता है। तो चलिए मैं यहाँ से लेबल लिख लेता हूँ। लेबल टाइप करने के बाद कौन सा लेबल लेना है, बस नेम करके एक लेबल लेना है, एक कॉलन लगाना है और यहाँ से लेबल को क्लोज़ कर देना है। तो दोस्तों लेबल को क्लोज़ करने के बाद देखेंगे, इतना ही सेव करके रन करके देखेंगे ये कैसे रन हो रहा है। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हो how to make a text box name इतना ही हो चुका है। नेम नीचे आना चाहिए, तो नेम नीचे आने के लिए जो भी लेबल है उसके आगे ही लगा लग गया है। लेकिन नीचे आने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो भी हेड है उसके आगे एक बी आर टैग लगाना पड़ेगा। तो बी आर टैग लगाने के बाद बस दोस्तों वो जो भी नेम है वो नीचे आ जाएगा। जैसे कि देख सकते हो how to make a text box एक हेडलाइन है और यहाँ पर एक नेम नीचे आ चुका है। और यहाँ पर आपको क्या चाहिए, एक टेक्स्ट बॉक्स चाहिए, यहाँ पर एक टेक्स्ट बॉक्स चाहिए। तो चलिए उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको नीचे इनपुट टाइप देनी है यहाँ पर टेक्स्ट की, बस input T Y P input type equal to text, और जो भी साइज़ है ऑलमोस्ट फिफ्टीन दे दीजिए, चलता है। साइज़ कितना देनी है, फिफ्टीन। तो दोस्तों इतना ही हो गया। या साइज हड्डी लिख लीजिए, ये साइज़ हो गया फिफ्टीन। तो बस इतना ही क्लोज करेंगे और रन करके देखेंगे तो रन लॉन्च इन क्रोम। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हो टेक्स्ट फील्ड यहाँ पर आ चुका है। How to make a text box, name हो गया, टेक्स्ट फील्ड आ चुका है। नीचे क्या करते हैं, कोर्स और एक टेक्स्ट फील्ड बना के और एक सबमिट बटन बना देते हैं। और ये जो भी नेम है ना, नेम के अंदर एंटर your name करके आ, मतलब उसकी ओपेसिटी लो होना चाहिए और आना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो गूगल पर, ये देखिए दोस्तों सर्च गूगल टाइप हो यू आर एल यहाँ पर दिख रहा है ना आपको, वो सेम कहाँ होना चाहिए, यहाँ पर इस बॉक्स में दिखना चाहिए। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको जाना है नोटपैड प्लस प्लस में, यहाँ पर बस क्या करना है, प्लेस होल्डर करके टाइप करना है। प्लेस होल्डर टाइप करने के बाद इक्वल टू कोटेशन में क्या करना है, जो भी आपको चाहिए लाइट टेक्स्ट दिखना चाहिए, जो भी यहाँ पर लिखना है। बस मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ enter your name, enter your name यहाँ से मैंने लिख लिया। तो इतना ही दोस्तों क्लोज़ कर देते हैं, इतना ही सेव करके रन करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हो, जैसे कि गूगल पर यहाँ पर दिख रहा था, यहाँ सर्च गूगल और टाइप ऑफ you R L, जैसे ही सेम यहाँ पर दिख रहा है एंटर your name. तो दोस्तों इतना ही हो गया। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक सबमिट बटन बनाएंगे और रीसेट बटन एक बनाएंगे। तो चलिए सबमिट बटन बनाया मैंने ऑलरेडी, मैंने आपको सिखा दिया है, फिर से मैं सिखा देता हूँ। यहाँ पर क्या करना है, बटन सबमिट। तो दोस्तों बस इतना ही करना है। चलिए, और सेम रीसेट के लिए भी सेम करना है। कंट्रोल सी मैंने यहाँ पर दबा दिया, यहाँ पर मैं वी कर देता हूँ। और यहाँ पर मैंने एक मिस्टेक किया है, उसको भी बटन करना पड़ेगा, B O double T E N. और यहाँ पर भी सेम आपको करना पड़ेगा button, B O double T N button. तो ये बटन होने के बाद ये जो भी सबमिट है उसको निकाल के आपको रीसेट डालना पड़ेगा, R E S C T reset. तो बस इतना ही सेव करके रन करेंगे। तो जैसे कि देख सकते हो नेम के आगे ही आ रहा है सबमिट और रीसेट। आपको क्या करना है, उसके नीचे होना है। तो यहाँ पर और एक बी आर टैग लगा लीजिए, बी आर मतलब ब्रेक, उसके उससे क्या होता है, एक लाइन नीचे आता है जो भी आपका स्क्रिप्टिंग है वो। जैसे कि देख सकते हो दोस्तों आपको एक कुछ स्ट्रक्चर दिख रहा है। तो बस दोस्तों इतना ही आज की वीडियो में। तो अगर आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो नीचे वाला रेड बटन दबा के सब्सक्राइब कर देना। ऑलमोस्ट मैंने all H T M L tutorials cover कर दिया है, मैं सी एस एस ट्यूटोरियल्स भी स्टार्ट करने वाला हूँ, तो उसके लिए stay connected with my channel. तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।